अब देखिए वो डार्क जैसा कलर है।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel Tapan's fine arts academy में। आज का हमारा ट्यूटोरियल है water colour on figurative composition. Topic है fruit seller. जो fruit seller का कॉम्पोजिशन हमने लास्ट टाइम किया था, जिसका वीडियो आप लोग इस लिंक पे जाके देख सकते हैं। आप लोगों से जिन्होंने देखा नहीं है तो ज़रूर जाके देखिए उस वीडियो को। उसमें मैंने step by step आप लोगों को drawing करके समझाया था कि किस तरह से हमें एक figurative composition, एक market scene, fruit seller किस तरह से हमें बनाना है। रेफरेंस के लिए हमने एक इमेज भी लिया था। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को step by step उसी कॉम्पोजिशन में वाटर कलर करके दिखाऊंगा। ठीक है, तो आज का जो वाटर कलर मैं जिस तरह से करूंगा, थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस में वाटर कलर करूंगा। इसमें step by step layer by layer हमको कलर चढ़ाना है और धीरे धीरे जो फोकस एरिया है, कॉम्पोजिशन का जो फोकस एरिया है, उसमें हमें डिटेलिंग करनी है बहुत ज़्यादा और बाकी एरिया धीरे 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 हमें ब्लर करना है। जैसे बैकग्राउंड हो गया, साइड का एरिया हो गया, तो धीरे धीरे ब्लर करना है ताकि हमारा आईज जो है कॉम्पोजिशन में फोकस एरिया में ज़्यादा घूमे। ठीक है, इस तरह से कॉम्पोजिशन को हम अट्रैक्टिव बना सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं कॉम्पोजिशन पे बात करता हूँ। जो हमने drawing किया था, हमने drawing किया था, एक डायरेक्शन दिया था हर एक फिगर्स को कि फोकस एरिया की तरफ डायरेक्शन दिया था, कोई टोकरे से सामान ले रहे हैं, अब कोई तराजू तोड़ रहा है, वो सब। अब हमें क्या करना है, उसी चीज़ पे ज़्यादा हमें और डिटेल करते हुए ज़्यादा करके दिखाना है। तो मैं भी आप लोगों को step by step सब करके दिखाऊंगा। मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जब आप कॉम्पोजिशन करते हैं, वाटर कलर कॉम्पोजिशन आप लोग कर रहे हैं, तो शुरुआत में ज़रूरी नहीं कि आप लोगों को बहुत अच्छा रिजल्ट मिले। डिफ़िकल्ट होता है वाटर कलर करना। ये ये माना जाता है कि वाटर कलर करना सबसे डिफ़िकल्ट मीडियम है वाटर कलर, लेकिन अगर आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे तो सब इजी हो जाता है। सब कुछ प्रैक्टिस के ऊपर ही है, इसलिए डिफ़िकल्ट लगता है कि हमने प्रैक्टिस नहीं किया होता। जब हम प्रैक्टिस करने लगते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं तो सब इजी हो जाता है। तो ये बहुत डिफ़िकल्ट मत सोचिए कि बहुत डिफ़िकल्ट है वाटर कलर, ये अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है। दूसरा चीज़, आप जब प्रैक्टिस करेंगे शुरुआत में, आप जब डिटेलिंग वर्क करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल जाएंगे, तो आप लोगों को टाइम लगेगा। छः छः घंटे, सात सात घंटे हम टाइम लगने दो। वाटर कलर में छः छः घंटे सात सात घंटे भी अगर आप बैठते हो एक ही काम में, बैठिए, जितना डिटेल में जा सकते हैं जाइए। अगर आप लोगों के पास टाइम है कि B F A entrance exam तीन चार महीने छः महीने बाद है, तो आप लोग एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हो, तो उस हिसाब से आप शुरुआत में आप स्टडी कीजिए, drawing की स्टडी ज़्यादा कीजिए, कलरिंग कीजिए डिटेल में, सिर्फ फटाफट वाला नहीं। बहुत सारे वीडियोस आप लोग देखते होंगे tutorial यूट्यूब वगैरह पे वाटर कलर के, तो उसमें सब फटाफट फटाफट उस तरह से करते हैं। तो वो जो हैंडलिंग है, उस हैंडलिंग को लाने में टाइम लगता है। तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, शुरुआत में हमारा जो बेसिक हैंडलिंग है उसी के साथ धीरे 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 हमें डिटेल करना होता है, और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते करते फिर हमारे हैंडलिंग वैसे हो जाती है। तो हमारा क्या होता है, फिर टाइम रिड्यूस होता है। जहाँ हमें छः छः घंटे लगते हैं काम करने में, फिर हमारा ऑब्जर्वेशन इतना डेवलप हो जाता है, कलर नॉलेज इतना डेवलप हो जाता है कि हमें उस काम को करने में एक डेढ़ एक डेढ़ घंटे में हमारा हो जाता है। हमें पता चलता है कि मिनिमम स्ट्रोक्स में हम किस तरह से काम निकाल सकते हैं अपना, किस तरह से हमें कंपटीशन के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम है वो सब के लिए हमें जो टाइम लिमिट है उसके अंदर हमें किस तरह से हमें अपना काम जल्द से जल्द कंप्लीट करना है, ये हमें पता चल जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप डिटेल की तरफ जाइए, टाइम लगने दीजिए काम में, पहले स्टडी कीजिए, अपना कलर नॉलेज डेवलप कीजिए, अपना drawing का नॉलेज डेवलप कीजिए। ये सब चीज़ें डेवलप करने के बाद फिर धीरे धीरे आप स्पीड को बढ़ाइए अपना। ठीक है, टाइम टारगेट रखिए, बाद में फिर टाइम टारगेट को रख के अपना काम करते रहिए। इस तरह से आप बी एफ ए के एंट्रेंस एग्जाम को इजीली क्रैक कर सकते हैं। और अगर आप बी एफ ए के एंट्रेंस भी नहीं देना चाहते, अपने वर्क को डेवलप करना चाहते हैं, तो इस तरह से आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने वर्क को डेवलप कर पाएंगे। कॉम्पोजिशन में कैसे डिटेलिंग करना है तो वो मैं आज अब step by step आप लोगों को समझाऊंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम पेपर को थोड़ा हल्का हल्का गीला कर लेंगे, ब्रश से थोड़ा पानी पानी लगा कर फिर हम ऊपर से स्टार्ट करेंगे। ये मैंने थोड़ा सा ब्लू और थोड़ा अल्ट्रामरीन ब्लू दोनों को मिक्स करके थोड़ा मॉव कलर के साथ मिक्स किया और फिर येलो लगाया। ये गीले गीले में मैंने किया है। पानी की क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए, थोड़ी कलर कम होना चाहिए। फर्स्ट टोन में हमें पानी ज़्यादा कलर कम, इस तरह से हमें करना है। जहाँ जिस तरह का कलर दिख रहा है वहाँ पर वो ऐसा कलर हमें अप्लाई करना है। जहाँ पर डार्क कलर देना है डल, वहाँ पर डार्क कलर जैसा अप्लाई करना है।
फिगर से थोड़ा बचा के चल रहा हूँ, पहले बैकग्राउंड को इस तरह से करके फिर फिगर्स में करूँगा। ये नीचे नीचे कर लिया, थोड़े ऑकर और बर्न साइना मिक्स करके मैंने नीचे बैकग्राउंड में कलर किया है। अभी जो कलर आए हैं उसको हल्का सा पोंछ के फिर मैं अब कलर अप्लाई कर रहा हूँ बैकग्राउंड के फिगर्स में। पहले लाइट और डार्क का ध्यान रखते हुए कलर अप्लाई करना है, लाइट भी छोड़ना है और डार्क उस हिसाब से करते हुए चलना है, मतलब दोनों टोन का ध्यान रखते हुए काम करना है कि लाइट भी दिखाई दे और डार्क भी दिखाई दे दोनों, तो वॉल्यूम शुरू में ही आपके टोन में बनता हुआ चला जाएगा। कोशिश करिए फिगर पीछे का फिगर्स को एक बार में फिनिश करेंगे तो उसमें ज़्यादा डिटेल नहीं करना, एक टोन में ही ख़त्म कर दीजिए उसको। पेड़ों को मैं थोड़ा सा पेपर थोड़ा सा ड्राई ड्राई हुआ हल्का सा, तब मैंने पेड़ पे अब करना शुरू किया सेकंड टोन। बस एक एक पत्ते का डिटेल नहीं करना, जस्ट इम्प्रेशन देना है कि ये पेड़ है, इसमें इस तरह का डार्क टोन है। अब ड्राई होने के बाद फिर मैं ये उसके रूफ पे किया मैंने, दुकान के रूफ पे। उसके बाद नीचे का एरिया उसको थोड़ा डार्क रखना है क्योंकि शेडो वहाँ पर पड़ेगा, इसलिए आपको लाइट का सोर्स ऑफ लाइट का ध्यान रख, बहुत रखना बहुत ज़रूरी है कि लाइट कहाँ से आ रही है। कोई भी कोई कॉम्पोजिशन आप बना रहे हैं तो सबसे पहले आप दिमाग में आपके क्लियर हो कि लाइट इस तरफ से आ रही है तो डार्क इस तरफ होगा, तो हमेशा इस लाइट के डायरेक्शन को समझ के कलर अप्लाई कीजिए। ये पीछे के फिगर के ऐड कर दे रहा हूँ।
अब फिर ह्यूमन फिगर्स जो सामने वाले हैं उनको फर्स्ट टोन देना शुरू कर रहा हूँ। पहले स्किन टोन, उसके बाद कपड़ों में करेंगे। स्किन टोन बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा ऑरेंज लिया और येलो हल्का सा, बस। आप हल्का सा ऑरेंज करके भी ले सकते हैं। और थोड़ा डार्क करने के लिए बर्न्ट सेना या थोड़ा सा बर्न्ट सेना हल्का सा मिक्स कर सकते हैं स्किन टोन के लिए। और क्रिम्सन को अगर कोई गोरा फिगर है थोड़ा सा वैसे दिखाना है तो क्रिम्सन को बहुत लाइट करके आपको लगाना है, पानी की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। और ये कप वाइट कपड़ा है, मतलब वाइट जैसा कपड़ा, तो उसमें ब्लू का टोन हल्का सा देके चलना है। डार्क टोन के लिए ब्लू दे रहा हूँ, ब्लू कलर का ही कपड़ा है ये, एकदम वाइट नहीं है। इस तरह से साइकिल में भी काम करता चल जा रहा हूँ। जहाँ जिस तरह का टोन दिख रहा है उस तरह का टोन हमें लगाते हुए चलना है। अगर बहुत लाइट दिख रहा है टोन तो बहुत लाइट है, अगर थोड़ा डार्क टोन दिख रहा है तो वहाँ पर डार्क कलर एक ही बार में बना के चलाना है। तो एक ही बार में आपके कलर में वॉल्यूम क्रिएट हो जाएगा, आपका जो जो भी चीज़ बना रहे हैं उसमें लाइट और डार्क का वॉल्यूम दिखाई देगा, डिफरेंस दिखाई देंगे लाइट डार्क का। टोकरी में भी इस तरह से मैं तराजू में भी कर रहा हूँ। थोड़ा तराजू का कलर देखिए, थोड़ा सा लोहे का जैसे होता है जंग लगा हुआ ऐसा हल्का सा, या लोहे का जैसे तराजू होता है लोहे वाला फील आना चाहिए। तो उसमें बर्न्ट साइना के साथ हल्का सा प्रशियन ब्लू वगैरह मिक्स करके भी आप कर सकते हैं, या अल्ट्रामैरिन ब्लू भी हल्का सा मिक्स कर सकते हैं। ये ब्लैक जैसा कलर मैंने ब्लैक नहीं लगाया यहाँ पे, यहाँ पे बर्न्ट साइना और प्रशियन ब्लू हल्का सा मिक्स किया, उसके साथ थोड़ा सा वर्डियन ग्रीन मिक्स करके ब्लैक जैसा टोन बना दिया। देखिए लाइट टोन का भी ध्यान रख रहा हूँ, लाइट टोन छोड़ते हुए मैं डार्क टोन का अप्लाई कर रहा हूँ। अगर पूरा ही डार्क कर दूंगा तो फिर मेरा लाइट टोन कवर हो जाएगा और पूरा फ्लैट हो जाएगा। इस तरह से आप लोग कर सकते हैं।
जहाँ पे हमारा छोटा एरिया है वहाँ पे फाइन ब्रश यूज़ करना है, वहाँ पे मोटा ब्रश मत यूज़ कीजिएगा। अगर मोटा ब्रश आप यूज़ करेंगे तो आपका वो जो लाइट एरिया आप नहीं छोड़ पाएंगे, फिर वो सब कवर हो जाएगा। ये मैंने टोकरी में एक शेप दिया है, फर्स्ट टोन लाइट था तो सेकंड टोन मैंने थोड़ा सा डार्क टोन से किया है, तो वो टेक्सचर क्रिएट हो गया है जो उसका होता है। अब देखिए उस टोकरी के अंदर जो फल रखा हुआ है उसमें मैंने पहले लाइट टोन छोड़ के अब डार्क टोन अप्लाई करके उसका अंदर जो फल है उसको थोड़ा निकाल रहा हूँ। जैसे तरबूज बना रहा हूँ मैं इसके अंदर, तो तरबूज का शेप निकल रहा है। तरबूज का फिर कलर डिटेल जो भी है वो धीरे धीरे उसके बाद कर रहा हूँ। तो जगह के अकॉर्डिंग हमें ब्रशेस भी चेंज करना है। अगर स्पेस कम है तो पतला ब्रश लेना, बहुत फाइन ब्रश लेके करना है। और कलर थिक नहीं करना, पतले कलर के पानी के साथ लगा के ही करना है। मोटा कलर अप्लाई करेंगे तो आप ट्रांसपेरेंसी ख़त्म हो जाएगी, ओपेक हो जाएगा। थोड़ा पेशेंस रख के आपको टाइम दे के काम करना है। अगर एक बार में नहीं कर पा रहे कंटिन्यूसली तो वेट करके कीजिए, थोड़ा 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 रेस्ट लेके फिर दोबारा कीजिए काम को। ये देखिए अब फेस में मैं सेकंड टोन दे रहा हूँ किस तरह से, पहले लाइट टोन को छोड़ते हुए धीरे धीरे डार्कनेस को बढ़ा रहा हूँ। नेक में ज़्यादा डार्कनेस है इसलिए नेक में ज़्यादा डार्क टोन लगा के चलाऊँ। थोड़ा जूम करके देखते हैं इस तरह से। देखिए अपने फेस के अकॉर्डिंग नेक ज़्यादा डार्क दिख रहा है क्योंकि नेक पे शेडो आएगा फेस का भी, इसलिए उस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। और उसके बाद आइज़ वगैरह में तो मैं थोड़ा थोड़ा ड्राई होने पे ही काम कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है गीले गीले में मारता जा रहा हूँ। तो इस तरह से आप फाइन ब्रश से धीरे धीरे डिटेल कर सकते हैं, इससे फेस की स्टडी भी हो जाएगी आपकी। फिर आप लोग जब कॉम्पोजिशन बनाने जाएंगे, बिना देख के जब बनाने जाएंगे तो आप इजीली बना पाएंगे क्योंकि स्टडी आपकी अच्छे से हो रखी होगी इसलिए। मैं इस कॉम्पोजिशन में लेफ़्ट साइड से लाइट दिखा रहा हूँ तो उसके ऑपोजिट राइट साइड में डार्क हो रहा है, शेडो पड़ रहा है। तो इस हिसाब से मुझे पूरा कॉम्पोजिशन में लाइट और डार्क का ध्यान रखना है।
देखिए अब ये हाथ के पीछे मैंने बैकग्राउंड में थोड़ा डार्क किया ज़्यादा, क्योंकि हाथ के ऊपर लाइट दिखाना है और बैकग्राउंड अगर उस हाथ को क्लियर दिखाना है तो बैकग्राउंड में मुझे थोड़ा और डार्क अप्लाई करना पड़ेगा, तब वो हाथ और क्लियर दिखेगा उस तरफ का बाजू। और इस तरफ के बाजू में अभी स्किन टोन किया है, नीचे की तरफ डार्कनेस रहेगा क्योंकि ऊपर से लाइट आ रहा है इस तरह से। और फिंगर्स जो है वो क्लियर दिखना चाहिए, उस हिसाब से भी ध्यान रखना है। ये मैंने शेडो भी बना दिया, हाथ का शेडो पड़ रहा है नीचे इसके कुर्ते के ऊपर। ये केला, केले में पहले लाइट टोन, उसके साथ साथ ही मैंने ग्रीन का जो टोन है वो लगा दिया है। ये थोड़ा सा डार्क टोन हल्का हल्का बर्न्ट साइना को हल्का सा मिक्स करके ऑकर के साथ कर दिया। थोड़ा सा ग्रीन का टोन दे के निकाल दिया मैंने केले को। इसके फेस में जैसे कि येलो ऑरेंज का टोन मिक्स करके कर रहा हूँ। ये उस तरफ हाथ में डार्क होगा इसलिए पहले बाजू में मैंने डार्क टोन कर दिया पहले, उसके बाद लाइट टोन छोड़ा है। ये जो फिंगर्स का जो ग्रिप है, ये ग्रिप को इस तरह से आपको कलर करना है कि दिखना चाहिए कि फिंगर मुड़ रहा है। ये बालों में एक तरफ डार्क, लाइट उस तरफ से आ रही है, इसलिए आइस फेस साइड डार्क। ये कॉम्पोजिशन मैंने क्वार्टर साइज के पेपर में बनाया है।
थोड़ा बर्न साइना का टोन मिक्स करके, और ये अब मैंने मिक्स किया बालों के लिए, थोड़ा सा सैप ग्रीन ये सब मिक्स करके, क्रिम्सन सैप ग्रीन, थोड़ा सा बर्न साइना ये सब मिलके मिक्स करके बालों का टोन थोड़ा और बनाया। और ये डार्क टोन थोड़ा अप्लाई कर रहा हूँ। पैरों में चप्पल पहना है तो पैरों के फिंगर्स का कलर टोन पतला कर क्रिम्सन कलर कर रहा हूँ। पहले लाइट करना है तो मुझे एकदम पानी की क्वांटिटी ज़्यादा और कलर बहुत कम। उसके बाद थोड़ा सा उसमें जहाँ जहाँ मुझे डार्क करना वहाँ पे कलर ज़्यादा पानी कम रखते हुए मैं उसको डार्क टोन देना है। जैसे मैं इसमें दे रहा हूँ, दो टोन आप देख पा रहे होंगे, थोड़ा सा डार्क और एकदम लाइट, और वाइट वाइट का भी टोन दिख रहा होगा। अब थोड़ा सा और डार्क करके लगा दे रहा हूँ, इस सेकेंड टोन कह सकते हैं इसे आप। साड़ी के फोल्ड्स वगैरह भी देख सकते हैं हम इसमें, जिससे बाकी फिगर्स में मैं इमेजिनेशन से ही कलर कर रहा हूँ। इस तरह से हमारा साड़ी का डिटेल अभी ड्राई होने के बाद ऐसा दिख रहा है। तो हमें थोड़ा पर्पल मिक्स करना है अभी, जैसे मॉव कलर ये इसके साथ करना है। तो कहीं कहीं जहाँ डार्क है उधर डार्क डार्क थोड़ा किनारे किनारे अप्लाई कर दिया, जहाँ डार्क डार्क है बस थोड़ा सा। ये बालों को डार्क कर दिया।
अब पीछे के फिगर्स में भी मैंने उस फिगर्स में क्रिम्सन को बहुत लाइटली चलाया क्योंकि थोड़ा सा गोरा फिगर दिखा रहा हूँ इसलिए हल्का सा येलो, then उसको थोड़ा सा डार्क करना होगा। पूरा कॉम्पोजिशन में ऐसे कलर करने के बाद हमें फिर हमें लगता है कि और कहाँ कितना थोड़ा बहुत अगर डिटेलिंग लगता है तो हम उसमें करते हैं फिर काम, थोड़ा सा फिनिशिंग टच लास्ट में। अब ये देखिए फेस में हम थोड़ा सेकंड टोन है, थोड़ा सा डार्क करके लगा रहा हूँ। जितना फ्रंट फिगर में डिटेल किया है उतना पीछे के फिगर में नहीं होगा। धीरे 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 जितना दूर जाता जाएगा फिगर उतना ही हमें उसको कम डिटेल करना है। ये मैं कार्ट्रिज शीट के ऊपर कर रहा हूँ। कैमलिन का artist वाटर कलर ट्यूब से मैं काम कर रहा हूँ। ये थोड़ा सा ऑकर के साथ मैं येलो साड़ी पे डार्क टोन दे रहा हूँ, बस हल्का सा येलो ऑकर और थोड़ा सा ऑरेंज इसके साथ मिक्स किया है। देखिए साड़ी ऐसा फील आना चाहिए, जो फोल्ड्स आते हैं साड़ी में वैसा ऐसा फील आना चाहिए, कपड़ा है वो, कपड़े ऐसा फील आना चाहिए। और जब हम कॉम्पोजिशन ऐसे कर रहे हैं, कलर चॉइस भी हमारी उस तरह से होनी चाहिए कि हमारा जो मेन फोकल एरिया है वहाँ पर डिस्टर्ब ना हो।
पीछे के जो फिगर्स हैं उनको कलर भी उस तरह से हमें चॉइस करना होगा ताकि हमारा जो मेन फोकस एरिया को और ज़्यादा वो निखारे, सपोर्ट दे। और देखिए वो पीछे एक लेडी टोकरी में हाथ दे रही है और वो एक लेडी उसमें से आम निकाल के सूंघ रही है। तो ये अलग अलग कैरेक्टर में ये चीज़ ना देखना है कि उसको उस कैरेक्टर के साथ थोड़ा इन्वॉल्व होना है कि क्या कर रहे हैं, तो वो थोड़ा सा ना लिविंग कॉम्पोजिशन लगेगा कि थोड़ा जान है उसमें। अब ये देखिए नीचे शेडो में करते जा रहा हूँ, नीचे साइकिल का पहिया दिख रहा है, वो पहिया बना रहा हूँ नीचे, और पेडल, और इस तरफ लुंगी। पहले लाइट टोन, अब उसमें जो डिज़ाइंस होंगे लुंगी में वो सब हमें निकालना है। जूता पहले हम फोल्ड्स वगैरह दे देंगे, जो उसके डिज़ाइन से वो हमें बाद में करना है। पहले लाइट और डार्क के अकॉर्डिंग हमें फोल्ड्स करने हैं लुंगी में। और ये साइकिल में जहाँ शेडो जैसे दिख रहा है वहाँ पर और डार्कनेस बढ़ा रहा हूँ, धीरे धीरे डार्कनेस बढ़ा रहा हूँ ताकि और ऊपर की जो चीज़ें हैं वो और निखर के आए। नीचे की चीज़ को जब ज़्यादा डार्क करते हैं तो ऊपर की चीज़ और ज़्यादा निखर के आती है। अभी देखिए अभी तक आपका इस कॉम्पोजिशन में ये सामने की तरफ ये टोकरी, लेडी और ये आदमी की तरफ ही ज़्यादा नजर जा रहा होगा। लुंगी में थोड़ा डिटेलिंग, उसका जो डिज़ाइन है, जहाँ पर लाइट है उधर लाइट करके चलाना है उस डिज़ाइन को। मतलब अगर डार्क एरिया में अगर वो टेक्सचर पड़ रहा है तो आपको वहाँ पर थोड़ा डार्क करके कलर लगाना है उस डिज़ाइन में, और जहाँ लाइट पड़ रहा है वहाँ पर लाइट करके टेक्सचर। अब बाकी एरिया को हम करेंगे।
ये कॉम्पोजिशन मैं अपने ऑनलाइन क्लास में बच्चों को करके दिखा रहा था, उनको demonstration दे रहा था। इस तरह से bfa entrance के लिए बच्चों को प्रिपेयर करता हूँ ऑनलाइन क्लासेस में, और ऑफलाइन में भी इस तरह से ही डेमो देता हूँ। और आउटडोर भी ले आना पड़ता है बच्चों को, आउटडोर sketching करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आउटडोर भी लेके जाते हैं हम। ये देखिए लाइट और डार्क का ध्यान रखते हुए हमें, ये देखो साड़ी को मैंने कैसे कर दिया इजीली। कलर थोड़ा फ्रेश फ्रेश लेने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपके कॉम्पोजिशन में थोड़ा फ्रेशनेस रहे, देखने में अच्छा लगे। और कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा रियलिस्टिक कलर करने का, रियलिस्टिक टोन लाने का। सेकंड टोन में थोड़ा सा डार्कनेस बढ़ा दे रहा हूँ बाजू में। इस तरह से धीरे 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 डार्कनेस और बढ़ाते बढ़ाते डिटेलिंग पे लाना है। ये लेडी कॉर्नर के कॉर्नर में बिल्कुल, तो इसको मैंने बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा कलर नहीं करना कॉर्नर वाले फिगर में कि नज़र कॉर्नर की तरफ चल जाए। कॉम्पोजिशन में हमेशा ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है कि हमें आइज सेंटर में घूमती रहे हमारे चारों तरफ, ऐसा नहीं कि फ्रेम से बाहर आ, चले जा रहा है एक फिगर को देखते हुए किनारे से बाहर ही निकल जा रही है आइज, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए किनारे के जो फिगर्स हैं उसमें थोड़ा सा हमें डल कलर करना होता है, हल्का सा, जो ज़्यादा आंखों को अपनी तरफ ना खींचे।
और ये बैक फिगर है इसलिए इस पर हमें वैसे भी थोड़ा डल रखना होगा इसे। मैं ग्रीन कलर बना के पेड़ में एक फाइनल टोन दे रहा हूँ हल्का हल्का, क्योंकि पेड़ बहुत ज़्यादा दूर नहीं है इसलिए। अब देखिए ग्रीन वाली साड़ी वाले औरत के पीछे मैंने पेड़ को किया तो वो औरत और इस तरफ क्लियर हो गई, उसके पीछे जो फिगर है वो अब थोड़ा सा दिखाई देने लगेगा, थोड़ा भीड़ भाड़ वाला सीन होने लगेगा इस तरह से। चप्पल वगैरह ऐसे। अब सामने वाली फिगर पहले लाइट टोन जैसे कि बताया था मैंने, अब धीरे धीरे उस पर एक और टोन, फर्स्ट टोन में दो टोन दिखा दिया। अब ये थोड़ा था ये दो टोन करते हुए चला हूँ मैं इस पर। अभी दो ही टोन है, मतलब फर्स्ट टोन हुआ है अभी इसमें। अब धीरे धीरे इस पर सेकंड टोन कर रहा हूँ। पैरों में हो गया साड़ी। देखिए रेड कलर की साड़ी है तो मैं ऑरेंज के साथ स्टार्ट कर रहा हूँ, पहले येलो लगा के लाइट टोन, उसके बाद रेड का टोन। जहाँ लाइट रखना है उधर मैं थोड़ा सा येलो ऑरेंज लेके कलर करना है, और जहाँ डार्क रखना है उस तरफ मैं डायरेक्ट रेड कर रहा हूँ। रेड मतलब ये वर्मिलियन ह्यू है।
इस लेडी का डायरेक्शन साइकिल की तरफ है, मतलब हमारा मेन फोकस पॉइंट की तरफ है, ठीक है। तो इस लेडी के हम डार्क कर कलर अप्लाई कर सकते हैं। डार्क कलर अप्लाई मतलब जो कलर चॉइस है, रेड कलर की साड़ी डल नहीं कर डल करने की ज़रूरत नहीं है, इसको हम थोड़ा आ, अच्छे से डार्क कलर करके डिटेल में कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से हम ये इनका जो डायरेक्शन है, इस फिगर का जो डायरेक्शन है वो हमारे फोकस एरिया की तरफ जा रहा है, मतलब कॉम्पोजिशन के अंदर जा रहा है, मतलब बाहर से हमारे कॉम्पोजिशन को अंदर की तरफ हमारे आइज़ को ले जा रहा है, ठीक है। तो इसको हम डिटेल भी कर सकते हैं और इसको डार्क कलर भी कर सकते हैं, क्योंकि इससे इस फिगर को देखने से आइज़ अंदर की तरफ ये पुश कर रहा है कि अंदर की तरफ देखो, डायरेक्शन दे रहा है। बट वो जो किनारा में जो उस तरफ जो फिगर है वो बैक हो जा रहा है, बैक से पीछे की तरफ निकल जाएगा। अब थोड़ा सा फोल्ड साड़ी में थोड़ा सूखने के बाद ही कलर अप्लाई करें, नहीं तो सब आ, मिक्स हो जाता है। ये बहुत बेसिक तरीका है layer by layer colour apply करके डिटेल में जाने का। अब यहाँ देखिए मैं टोकरी करना भूल गया था तो मैंने लुंगी बना दिया। मैं थोड़ा सा टोकरी को डार्क करके उसको लुंगी को दबाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये टोकरी को एक साइड से पकड़ के टोकरी के अंदर हाथ डाल रही है। अब देखिए वो डार्क जैसा कलर है, शेडो वाला कलर, वो एक बार में लगाते हुए चल रहा हूँ जहाँ पर डार्क है, और जहाँ लाइट है उधर मैं अभी लाइट कलर अप्लाई करूँगा। तो मैं शेडो का कलर एक बार में कर रहा हूँ डार्क डार्क। अब लाइट कलर अप्लाई करेंगे जहाँ पे शेडो नहीं है, ये देखिए इस तरह से।
और डार्क डार्क करते जाओ और शेडो दिखेगा। और पीछे बैकग्राउंड को थोड़ा सा और जो डार्क एरिया है, जैसे इसके अंदर शेडो वाला एरिया है, वहाँ करेंगे काम। उसको भी थोड़ा बहुत ज़्यादा ब्लर हो रहा है तो इसलिए उसको थोड़ा सा विजिबल कर रहे हैं। सामने के फिगर की तरह विजिबल नहीं करना, बट थोड़ा सा तो करना है। ये टोकरी दिखा दिया, दीवार पे लगा हुआ रहता है। ये हमारे साइकिल की टोकरी पे डिटेलिंग, मैंगो वगैरह ये सब कोई फल है, साइकिल की तिल्लियाँ। इस तरह से हमें कॉम्पोजिशन में धीरे धीरे डिटेल पूरा करना है। देखिए डार्क के बाद एक लाइट का सर्कल घूम रहा है, जो साइकिल का जो आ, जो रिम है, रिम का एरिया है वो, जिसके साथ तिल्ली टच हो रहा है। तो ये कंप्लीट।
तो है ना कितना आसान figurative composition में वाटर कलर करना। सिर्फ आप लोगों को ध्यान से थोड़ा टाइम देना होगा, थोड़ा पेशेंस रखना होगा, step by step सारी चीज़ें करनी होंगी। जितना आप लोग काम करोगे उतना ही आपका काम डेवलप होगा। और कलर नॉलेज ये सब डेवलप करने के लिए आप थोड़ा सा रेफरेंस इमेजेस ले सकते हैं, इंटरनेट से डाउनलोड कर लीजिए या खुद फोटो क्लिक कर लीजिए रियल लाइफ से। तो इस तरह से आप स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। आप कुछ चीज़ों की भी स्टडी, जैसे कपड़े हो गए, ये कुछ भी सामान हो गया, टोकरी हो गई, ये सब चीज़ों का अलग से स्टडी करने के लिए आप उसकी फोटोग्राफ लीजिए, वाटर कलर उस पर टाइम लेके आप उसके अच्छे से स्टडी कीजिए। इस तरह से जितना आप स्टडी अपना करेंगे, बाद में आपका ऑब्जर्वेशन और आपकी जो कलर सेंस इतनी डेवलप हो जाएगी कि आप लोग इजीली बिना देख के आप फटाफट कर लोगे वाटर कलर। तो फिर एंट्रेंस एग्जाम आपके लिए कुछ भी नहीं है, फिर बीएफए का एंट्रेंस एग्जाम कुछ भी नहीं, आप उसको इजीली कर लोगे। कोई भी टॉपिक दे दें आपको, आप फटाफट कर लोगे, क्योंकि आपका ऑब्जर्वेशन, कलर नॉलेज सब कुछ डेवलप हो चुका है, तो आप कर लोगे उस चीज़ को। तो आप प्रैक्टिस कीजिए। देखिए एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, कोई भी शॉर्टकट नहीं है। अगर आपको काम सीखना है तो काम सीखने का कोई शॉर्टकट नहीं है। शॉर्टकट यह है कि आपको प्रैक्टिस ही करना है ज़्यादा से ज़्यादा, और दूसरों के एक्सपीरियंस से थोड़ा बहुत सीखना है। दूसरों के एक्सपीरियंस से सीखना है कि कैसे किया वो काम, जैसे कॉम्पोजिशन कैसे बनाना है, ये सब live sketching कीजिए, वाटर कलर कीजिए, फोटोग्राफी, आजकल तो फोटोग्राफी करके आप घर में बैठ के उसको कर सकते हैं, तो इस तरह से कीजिए। अगर आप लोग चाहते हैं आपका काम मुझसे शेयर करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम में भी टैग कर सकते हैं और नीचे कमेंट में भी मुझसे पूछ सकते हैं, कुछ भी आप लोगों को पूछना हो तो। आप लोग मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं कि नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में किस चीज़ पर लाऊं। अगर आप में से कोई भी ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लासेस लेने में मुझसे इंटरेस्टेड है तो मुझे मेरे ये नंबर जो दिए गए हैं इसमें आप मुझे कॉल कर सकते हैं और मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, इसमें अपने वर्क्स भी भेज सकते हैं। मेरे यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल है, B F A entrance exam के कोर्सेज भी हैं और प्रोफेशनल art क्लासेस भी हैं, जिसमें आप कई तरह के मीडियम्स और कई तरह के वर्क सीख सकते हैं, चाहे portrait हो या कमर्शियल लाइन के लिए आपको इलस्ट्रेशन सीखना हो तो वो भी आप सीख सकते हैं। आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशंस के लिए नीचे बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलिए मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। Stay safe, keep practicing.